नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है SK Technology 30 चैनल में। चलिए दोस्तों, आज का वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करेंगे बिहार शहरी विकास एवं आवास विभाग के अंतर्गत सिटी मैनेजर की वैकेंसी निकल कर आई है। अच्छी खासी वैकेंसी है, तो इस वीडियो में इसके कंप्लीट प्रोसेस जानेंगे, क्या योग्यता रखी गई, सैलरी आपको कितनी मिलने वाली है और सिलेक्शन प्रोसीजर क्या है, कंप्लीट डिटेल जानेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर वैकेंसी के कंप्लीट डिटेल के लिए आपको सबसे पहले इसके Official Website पर आना होगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप डायरेक्ट इस पेज पर आ सकते हैं। आपके सामने देख सकते हैं कुछ ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको सबसे पहले ही नंबर पे आपको मिल रहा है ऑप्शन ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म का। यहाँ पर जितनी भी वैकेंसी आती है सारे वैकेंसी यहीं पर शो हो जाते हैं। यहाँ पर पहली वैकेंसी शो रही है online portal of city manager के लिए, तो सिंपली आपको इसी पे क्लिक करना है। तो चलिए इस पर क्लिक कर लेते हैं। इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस प्रकार का पेज आ जाएगा। यहाँ पर आपको कंप्लीट डिटेल मिल जाएगी। तो यहाँ पर देख सकते हैं जो सबसे पहला ही ऑप्शन आपको मिल रहा है यहाँ पर सिटी मैनेजर का एडवर्टाइजमेंट डाउनलोड करने का। सिंपली आपको इसी पे क्लिक करके इसका कंप्लीट एडवर्टाइजमेंट डाउनलोड कर लेना है। तो चलिए यहाँ पर मैं डाउनलोड करके आपको दिखा देता हूँ। दोस्तों जैसे आप इसका नोटिफिकेशन डाउनलोड करके ओपन करेंगे आपके सामने कुछ ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पर सबसे पहले आपको डिपार्टमेंट का नाम मिलेगा। डिपार्टमेंट का नाम है यहाँ पर department of urban development and housing government of Bihar के अंतर्गत वैकेंसी निकल कर आई है। यहाँ पर आपको इसके ऑनलाइन एप्लीकेशन का लास्ट डेट यहाँ पर दिखाया जाएगा, 27 मई 2020 इसका लास्ट डेट है। एप्लीकेशन जो एग्जामिनेशन फीस यहाँ पर रखा गया बाईस रुपये फीस रखा गया है यहाँ पर ऑनलाइन एप्लीकेशन के लिए सभी कैंडिडेट के लिए। चलिए यहाँ पर अब डिटेल में बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले आपको वैकेंसी टेबल दिखा देते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं पोस्ट का जो नेम है यहाँ पर सिटी मैनेजर की वैकेंसी है। टोटल वैकेंसी की बात करें तो एक वैकेंसी है। इसके अलावा यहाँ पर क्वालिफिकेशन की बात कर लेते हैं तो सबसे पहले आपके पास या तो एमबीए होना चाहिए। अगर आपके पास एमबीए है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, अगर एमबीए नहीं भी है तो आपके पास पीजी डिग्री या डिप्लोमा होना चाहिए पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में, तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों अगर आपके पास पीजी डिग्री है, पीजी डिग्री आपने टाउन मैनेजर या प्लानिंग एंड डेवलपमेंट में कर रखा है तो भी अप्लाई कर सकते हैं। किसी भी यूनिवर्सिटी से आपने कर रखा है, रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से, तो आप अप्लाई कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। इसके अलावा यहाँ पर सैलरी की बात करें, स्टाइपेंड जो आपको मिलने वाला है तो यहाँ पर मंथली आपको चालीस हजार रुपए पर मंथ यहाँ पर सैलरी मिलने वाला है। देख सकते हैं यहाँ पर आपको ऑफिशियल नोटिस में यहाँ पर बताया गया है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर नीचे आप आएंगे तो यहाँ पर आपको कैटेगरी वाइज वैकेंसी डिवाइड दिखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको कैटेगरी वाइज वैकेंसी डिवाइड किया गया है। इसके बाद दोस्तों आपको नीचे आना और यहाँ पर देख सकते हैं नेशनलिटी जो है इंडियन कैंडिडेट आप होने चाहिए। एज लिमिट की बात करें तो यहाँ पर एज की काउंटिंग जो किया जाएगा 1 जनवरी 2020 से किया जाएगा। मिनिमम एज आपका 21 होना चाहिए और मैक्सिमम यहाँ पर अलग अलग कैटेगरी के लिए अलग अलग यहाँ पर बताया गया। देख सकते हैं जनरल कैंडिडेट की बात करें तो इनके लिए सैंतीस साल यहाँ पर मैक्सिमम एज रखा गया है। चलिए इसके बाद नीचे आएंगे और बाकी डिटेल मिल जाएगा। जो ऑनलाइन एग्जाम होगा यहाँ पर सीबीटी एग्जाम होगा, कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा और यहाँ पर इंग्लिश में होगा। दोस्तों यहाँ पर बता दिया गया है ऑफिशियल नोटिस में कि जो यहाँ पर सीबीटी का एग्जाम होगा इसका मीडियम इंग्लिश में होगा, हिंदी में नहीं होगा। यहाँ पर इंग्लिश मीडियम में आपका पेपर होगा। तो देख सकते हैं ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होगा, हंड्रेड आपको टोटल क्वेश्चन होंगे, दो घंटे का आपको समय मिलने वाला है। और पेपर जो है तीन सेक्शनों में बटा होगा, ए बी सी। पहले ए सेक्शन की बात करें तो चालीस क्वेश्चन होंगे ग्रेजुएट लेवल का, बी की बात करें तो इसमें तीस क्वेश्चन होंगे ग्रेजुएट लेवल का और यहाँ पर सी पार्ट में भी तीस क्वेश्चन होंगे ग्रेजुएट लेवल का। यहाँ पर आपको सबसे नीचे नेक्स्ट ईयर में एक में आएंगे तो आपको सिलेबस मिल जाएगा, क्या क्या आपसे पूछा जाएगा कंप्लीट डिटेल में। चलिए बाकी जो भी रिजर्वेशन है आपको गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग यहाँ पर मिल जाएगा और कंप्लीट डिटेल आप देख सकते हैं। एग्जाम होगा उसके बाद आपका मेरिट लिस्ट तैयार किया जाएगा, अगर आप सेलेक्ट होते हैं तो आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा, इसके बाद आपका सिलेक्शन कर दिया जाएगा। चलिए दोस्तों आप सबसे मेन बात कर लेते हैं, अगर आप एलिजिबल हैं तो अप्लाई कैसे करेंगे। तो अभी अप्लाई का ऑनलाइन जो एप्लीकेशन स्टार्ट होगा 28 अप्रैल 2020 से इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट होगा और इस जो एप्लीकेशन फिलअप करने का प्रोसेस है यहाँ पर बताया गया। सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना है, इसके बाद यहाँ पर टू स्टेप टू दूसरा स्टेप है बेसिक डिटेल फिलअप करने का, इसके बाद आपको एजुकेशनल क्वालिफिकेशन डिटेल फिलअप करना है, वर्क एक्सपीरियंस डिटेल फिलअप करना है और फोटो सिग्नेचर अपलोड करना है और बाकी एप्लीकेशन को चेक करके आपको फीस पेमेंट करना है। दोस्तों यहाँ पर जो फोटो अपलोड करना है वो बहुत केयरफुली अपलोड करना होता है, क्योंकि यहाँ पर फोटो जो अपलोड करना है यहाँ पर फीस पेमेंट भी करना है। देख सकते हैं फीस पेमेंट की बात एक बार फिर से पहले कर लेता हूँ। तो यहाँ पर जो फीस पेमेंट रखा गया बाईस सौ रुपये, देख सकते हैं यहाँ पर बाईस सौ दो हज़ार दो सौ रुपये आपको पेमेंट करने हैं सभी कैंडिडेट के लिए। यहाँ पर इतनी ही फीस है, किसी कैंडिडेट के लिए यहाँ पर फीस कम नहीं किया गया, सभी कैंडिडेट के लिए इतनी ही फीस है। चलिए अब इसके बाद यहाँ पर पेमेंट कर देंगे और आप डाउनलोड कर पाएंगे अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन प्रोसेस कंप्लीट करने के बाद उसका प्रिंट डाउनलोड कर सकते हैं। जो फोटो यहाँ पर आपको लगाना है, फोटो का क्राइटेरिया यहाँ पर बताया गया दोस्तों। चलिए मैं दिखा देता हूँ किस प्रकार का आपका फोटो होना चाहिए। तो यहाँ पर देख सकते हैं आपको इसी नोटिस में यहाँ पर फोटो की जानकारी मिल जाएगी। जो आपको फोटोग्राफ अपलोड करना है वो जल्द का फोटो होना चाहिए, यहाँ पर कलर्ड फोटोग्राफ होना चाहिए। इसके अलावा फोटोग्राफ में एक प्लाकार्ड आपके सामने होना चाहिए, प्लाकार्ड पे आपका कैंडिडेट का फुल नेम, इसके अलावा फोटो खींचने का डेट लिखा होना चाहिए और ये जो फोटो होगा एक जनवरी 2020 से पुराना नहीं होना चाहिए। इस प्रकार का आपको फोटोग्राफ अपलोड करना है। मैं यहाँ पर नोटिफिकेशन भी आपको बता देता हूँ। चलिए इंपॉर्टेंट डेट की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट होने का जो डेट यहाँ पर अट्ठाईस अप्रैल 2020 रखा गया है। लास्ट डेट यहाँ पर 27 मई 2020 रखा गया है। इसके पहले आपको अप्लाई कर लेना है और बाकी डिटेल आपको यहाँ पर मिल जाएगा। अभी एग्जाम डेट यहाँ पर डिसाइड नहीं किया गया, बाद में आपको सूचित कर दिया जाएगा वेबसाइट के माध्यम से। चलिए यहाँ पर सबसे नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको सारा डिटेल मिल जाएगा। इसके बाद सबसे नीचे आएंगे, देख सकते हैं एनेक्सचर वन है, यहाँ पर आपको इसके सिलेबस की जानकारी मिल जाएगी। तो देख सकते हैं यहाँ पर सेक्शन वाइज आपको बताया गया कितने क्वेश्चन यहाँ पर पूछे जाएंगे। तो सेक्शन एक में ए में आपको बताया गया यहाँ पर जनरल साइंस के बीस क्वेश्चन, इसके अलावा करंट इवेंट के आपसे 20 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, टोटल 40 क्वेश्चन सेक्शन ए में पूछे जाएंगे। ऐसे ही सेक्शन बी में भी यहाँ पर बताया गया है हिस्ट्री से आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसके अलावा इंडियन एंड वर्क जियोग्राफी से आपसे 15-15 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। सेक्शन सी की बात करें तो यहाँ पर इंडियन पॉलिटिक्स से आपसे पूछे जाएंगे और जनरल मेंटल एबिलिटी से 15-15 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इस प्रकार यहाँ पर टोटल आपसे 100 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो दोस्तों इस प्रकार मैंने सारा इसका जो मेन मेन डिटेल था आपको बता दिया है। इसके अलावा आपको कोई प्रॉब्लम हो रही तो आप इसका कंप्लीट notification download करके अच्छे से रीड कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो Like & Share कर दीजिए और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। इसके अलावा मैं बता दूं दोस्तों, जब इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो जाएगा तो मैं इसका नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा जिसमें आपको बता दूंगा कैसे आपको स्टेप बाय स्टेप इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करना है। तो अगर आप अगर एलिजिबल हैं और एप्लीकेशन इसका फिलअप करना चाहते हैं तो वो वीडियो जाकर देख लीजिएगा, आपको कंप्लीट डिटेल पता चल जाएगा कैसे आपको फिलअप करना है, घर बैठे कहीं जाने की जरूरत नहीं है। तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।